हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? आशा करता हूं कि आप सभी ठीक होंगे। दोस्तों, जैसा कि आप सभी को पता है कि एक दिसंबर से हमें तीन नए कोर्स मिल रहे हैं और वह दिन बहुत जल्द ही आने वाला है। अगर आपने सात आठ नौ कोर्स का प्रशिक्षण अगर पूर्ण नहीं किया है तो एक दिन और आपके पास शेष हैं, आप उसको जल्द ही पूर्ण कर लीजिए। और नए कोर्स की लिंक भी जारी हो चुकी है, वह आपको प्राप्त हो चुकी होगी। और दोस्तों, आप यह भी जानते हैं कि विभिन्न यूट्यूब चैनलों ने तीनों मॉड्यूल्स की प्रश्नोत्तरी भी जारी कर दिया है। तो इन बातों को ध्यान में रखते हुए मुझे भी लगा कि मैं अपने कम्युनिटी को निराश क्यों करूं, मैं भी अपने कम्युनिटी के लिए ऐसे प्रश्नों का उत्तर दे दूं जो वो पहले से पढ़ लें और अपना प्रशिक्षण बहुत ही अच्छे ढंग से पूर्ण करें। तो आइए दोस्तों, हम आपको दिखाते हैं इस वीडियो में निष्ठा प्रशिक्षण कार्यक्रम कोर्स 10 प्रश्नोत्तरी कोर्स 10 जो कि सामाजिक विज्ञान का शिक्षण शास्त्र है। मैं आपको इसकी प्रश्नोत्तरी लेकर आया हूं। अगर वीडियो आपको अच्छी लगे तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा और इसे दूसरे मित्रों को शेयर भी कीजिएगा। तो आइए दोस्तों, हम आपको दिखाते हैं कि इस भाग में क्या प्रश्न पूछे गए हैं। आप इन प्रश्नों को ध्यानपूर्वक देख सकते हैं। देखिए, पहला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर आ रहा है, नीट एंड क्लीन। राजतंत्रात्मक शासन की प्रणाली में कौन निर्णय लेता है और सरकार चलाता है? प्रधानमंत्री, राजा या रानी, मुख्यमंत्री या राष्ट्रपति? तो दोस्तों, इस प्रश्न का राइट आंसर क्या होगा? आप जब ट्रेनिंग ले लेंगे तो आपको इसका राइट आंसर पता चल जाएगा। तो मेरे हिसाब से यहाँ पर राइट आंसर होगा राजतंत्रात्मक शासन की प्रणाली में राजा या रानी निर्णय लेते हैं। ठीक है, राजा या रानी राइट आंसर है। फिर अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर दिख रहा है, आप यहां पर देखिए। सामाजिक विज्ञान सामाजिक अध्ययन वर्ग में मॉक संसद का संचालन करने का मुख्य कारण क्या है? राजनीति विज्ञान की अवधारणाओं को याद रखना, राजनीतिक संस्थाओं के कामकाज की कुछ समझ विकसित करना, स्कूल के लिए धन जुटाने के लिए या कक्षा में छात्रों के व्यवहार का आकलन करने के लिए। तो यहाँ पर राइट आंसर क्या होगा दोस्तों? इस प्रश्न का राइट आंसर आप सोचिए। यहाँ पर मेरे हिसाब से सेकंड ऑप्शन इज राइट, यानी राजनीतिक संस्थाओं के कामकाज की कुछ समझ विद्यार्थियों में विकसित करने के लिए सामाजिक विज्ञान सामाजिक अध्ययन वर्ग में मॉक संसद का संचालन करने का मुख्य कारण है। फिर अगला प्रश्न है, आपकी स्क्रीन पर देख पा रहे हैं आप, एक ग्लोब के बारे में निम्नलिखित बयान में से कौन सा सही नहीं है? ग्लोब महाद्वीपों का सही आकार नहीं दिखाता है। स्पर्श ग्लोब विशेष जरूरतों वाले बच्चों के लिए इस्तेमाल किया जा सकता है। ग्लोब पृथ्वी का एक मॉडल है। एक ग्लोब की विशेषताओं में अक्षांश और देशांतर हैं। तो इसका राइट आंसर क्या होगा दोस्तों? कौन सा बयान सही नहीं है? मेरे हिसाब से जो सबसे ऊपर है, यानी कि ये वाला जो लिखा है ग्लोब महाद्वीपों का सही आकार नहीं दिखाता है, ये बयान सत्य नहीं है। अगला प्रश्न, बढ़ते हैं आगे और आपको दिखाते हैं कि क्या है ये। 23.5, तेईस दशमलव पाँच डिग्री दक्षिणी अक्षांश के रूप में जाना जाता है। क्या भूमध्य रेखा, कर्क रेखा, मकर रेखा और मानक मध्याह्न रेखा? दोस्तों नीचे की बात हो रही है, दक्षिणी अक्षांश की बात हो रही है और दक्षिणी अक्षांश में होती है हमारी कौन सी? तीसरे नंबर की मकर रेखा होती है। तो यहां पर राइट आंसर होगा दोस्तों आपका मकर रेखा। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर है, निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? अक्षांशों की सभी रेखाएं भूमध्य रेखा से छोटी होती हैं। देशांतर रेखाओं को समांतर रेखाएं भी कहा जाता है। देशांतर की सभी रेखाएं लंबाई में भिन्न होती हैं। अक्षांश रेखाओं को मेरिडियन कहा जाता है। तो आइए दोस्तों देखते हैं कि इस प्रश्न का राइट आंसर क्या है। बहुत बढ़िया प्रश्न है ये जीएस के लिए और इस प्रश्न का राइट आंसर है सबसे पहले वाला विकल्प, यानी अक्षांशों की सभी रेखाएं भूमध्य रेखा से छोटी होती हैं। फिर अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर आ रहा है, आप इसको ध्यान से देखिएगा। कॉलम ए को कॉलम बी के साथ मैच करें और नीचे दिए गए कोड का उपयोग करके सही उत्तर का चयन करें। दोस्तों जब आप जो है ट्रेनिंग ले रहे होंगे वहां पर जो प्रश्नोत्तरी आपके सामने आएगी ये इस तरह से आएगी कि एक ही पेज में आंसर भी रहता है, क्वेश्चन भी रहता है और नीचे एरो, एरो बना रहता है। एरो को टच करेंगे तो पूरा आपका क्वेश्चन खुल जाएगा, फिर एरो टच कर देंगे क्वेश्चन हट जाएगा और आंसर खुल जाएगा। लेकिन मैंने आपको अलग-अलग पेज में इसको इसलिए दे दिया है ताकि आप अच्छे से समझ सकें। तो कॉलम ए और कॉलम बी है, मिलाना है हमें। कॉलम ए में चार हैं, ए बी सी डी, पांडुलिपियां, शिलालेख, स्मारक और पुरातात्विक साक्ष्य। और कॉलम बी में है चीजें जो जमीन से खोदकर निकाली जाती हैं। दूसरा है अतीत से संबंधित इमारतें या तो जमीन से खोदकर निकाली जाती हैं या जमीन पर स्थित। तीसरा है हस्तलिखित प्राचीन पुस्तकें। चौथा है लेखन जो या तो पत्थर की सतह पर या धातु पर या ईंटों पर उत्कीर्ण है। इनको आपस में मिलाना है। तो अब आइए देख दिखाते हैं आपको इसके विकल्प जो हैं, ये विकल्प ये हैं, ए का तीसरा, बी का चौथा, सी का दूसरा, डी का पहला। यानी आप पहले विकल्पों के बारे में सोच लीजिएगा, फिर उसके बाद नीचे आपको अब हम आंसर टिक कर रहे हैं और आपको बता रहे हैं कि यहाँ पर ए का तीसरा, बी का चौथा, सी का दूसरा और डी का पहला सही है। ठीक है, यानी तीन चार दो एक। आइए अब हम क्वेश्चन के अनुसार आपको समझा दें कि तीन चार दो एक का मतलब क्या है। तीन यानी पांडुलिपियां का तीन, तीन का मतलब पांडुलिपियां क्या है? हस्तलिखित प्राचीन पुस्तकें।
तीन, इसके बाद दो। शिलालेख, अब आप सोचिए शिलालेख क्या है? अतीत से संबंधित नहीं, शिलालेख हैं लेखन जो या तो पत्थर की सतह पर या धातु पर या ईंटों पर उत्कीर्ण है। फिर स्मारक, स्मारक क्या है? आप सोचिए, स्मारक है अतीत से संबंधित इमारतें या तो जमीन से खोदकर निकाली गई या जमीन पर स्थित है। पुरातात्विक साक्ष्य क्या है दोस्तों? चीजें जो जमीन से खोदकर निकाली जाती हैं। यही जो है इस प्रश्न के उत्तर में लगाया गया है और बताया गया है। अगला प्रश्न आपके सामने आ रहा है, साहित्यिक स्रोत क्या है? इमारत, गड्ढे में बने घर, सिक्का, ग्लोब नक्शे, जानवरों की हड्डियाँ, महाकाव्य, पुराण, स्मृति, पत्थर के औजार, मिट्टी के बर्तन, जले हुए अनाज। तो सोचिए साहित्यिक स्रोत क्या है? इतिहास आपने पढ़ा होगा तो साहित्यिक स्रोत में पढ़ा होगा आपने महाकाव्य, पुराण और स्मृति, यही हैं हमारे साहित्यिक स्रोत। आगे बढ़ते हैं, विभिन्न आजीविकाओं के बारे में पढ़ाते समय निम्नलिखित में से कौन सी विधि सबसे उपयुक्त होगी? आजीविकाओं के बारे में बहसों का आयोजन, व्याख्यान विधि का उपयोग करना, ड्रा, लिखें और चर्चा करें। ड्रा का मतलब खींचना, लिखना और चर्चा करना, पाठ्य पुस्तक को जोर से पढ़ना। तो मेरे हिसाब से दोस्तों यहाँ पर आपका तीसरा ऑप्शन सही होना चाहिए। हाँ, तीसरा ऑप्शन बिल्कुल सही है, यही सही है। ड्रॉ, लिखें और चर्चा करें। फिर आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न आप देखिए, कौन से विधि शिक्षार्थी द्वारा इस सीखने के प्रतिफल की योग्यता को प्राप्त करने के लिए सबसे सटीक होगी? जांच करना कि क्या लोगों के पास जीविका कमाने के समान अवसर हैं, परियोजना आधारित ज्ञान, पूरा करने हेतु दिया गया कार्य, व्याख्यान विधि का उपयोग करना, केवल पाठ्य पुस्तकों से पढ़ना। तो दोस्तों यहाँ राइट आंसर होगा परियोजना आधारित ज्ञान, ये सही होना चाहिए। हाँ दोस्तों ये बिल्कुल सही है, ये राइट आंसर है, इसी को टिक करिएगा। आगे बढ़ते हैं, सामाजिक विज्ञान का पठन पाठन बढ़ावा देता है किस चीज को? स्वतंत्रता, विश्वास और विविधता के लिए सम्मान जैसे मानवीय मूल्य, सामाजिक और राजनीतिक मुद्दे पर सरकार के नजरिए का ज्ञान, या उच्च स्तर पर इन विषयों का अध्ययन करने के लिए तैयार होना, या पाठ्य पुस्तक में व्यक्त किए गए विचारों को जानने और उनका पालन करने की क्षमता। तो इस प्रश्न का राइट आंसर होना चाहिए दोस्तों सबसे पहले ऊपर वाला नंबर वन ऑप्शन आपका राइट है, स्वतंत्रता, विश्वास और विविधता के लिए सम्मान जैसे मानवीय मूल्य। सामाजिक विज्ञान का पठन पाठन इसी चीज को बढ़ावा देता है। तो दोस्तों आशा करता हूं कि मेरा वीडियो आपको पसंद आया होगा। आप इस वीडियो का अध्ययन कर लीजिए और जो भी कोर्स आपके सामने आने वाला है आप उसे आराम से धीरे-धीरे समय लेकर के दो दिन, चार दिन, पांच दिन, क्योंकि पंद्रह दिन का समय होता है, आपको जल्दबाजी करने की बिल्कुल भी जरूरत नहीं है। मैं यह वीडियो एडवांस में इसलिए डाल रहा हूं कि एक हफ्ते पहले ही विभिन्न यूट्यूब चैनलों ने इस वीडियो को डाल दिया है, तो मुझे लगा कि मेरी कम्युनिटी सोच रही होगी कि मैंने यह वीडियो अभी तक क्यों नहीं डाला। तो दोस्तों मैंने यह वीडियो बिल्कुल साफ सुथरे ढंग से आपके पास डाला है, आप इसे सुरक्षित करके रख लीजिएगा और जब आप कोर्स का पूर्ण जो है प्रशिक्षण ले लीजिएगा, जब आपको इसकी कोई ज़रूरत पड़े तो आप इसको ओपन करिएगा, तब आप इसको देखिएगा। इतना ही मुझे आपसे कहना है। मिलता हूं आपसे नेक्स्ट वीडियो में नई चीज़ें लेकर। नमस्कार।